शिरीगरु ग्रंसाइब जी दी बेद वीदवाद दोश्यानू अजे तक सजामा ना मिलनते अमरसर वेचे शिरोमणी अकालिदल अमरसर दे परदान सिम्रण जी सिंग मान बलो प्रेस कॉंसेस किती गई पत्तरकारानू जानकारी जंदे होए उनारा कैना है कि जज अर्वें सिंग सांगवान दे स्टेटमेंट देती है कि होण शिरीगरु ग्रंसाइब जी दी बेद वी मावले बेचे कोई भी तफ्तीश नहीं होगेगी असी बड़े नाखुश होगे है ते जिनने भी जज हैगे है ओ भी सिठाने खलाफ उल्ट फैसले करते है जिमें पहला एहे किता सिगा एहे राजबरी होना अर्वन सिंग सांगवान जज साब ने कहता कि तपतीश ही नहीं होगी गुरू ग्रांट साव दी भ्यद्वी जी ते जिड़े सिख्थ मारे है होना जिड़े तपतीश बंद करती है जे कोई बहुत वड़ा जुर्म करता है किसे नूँ जबर्दे नाल जन्नों मार दंद है ओस नूँ अदालता करनी है कि ये रेरस्ट ओफ रेरस्ट कटल है जीना मतलब है कि एक कटल है एहे जानता दुरलब है ते जान एहे अमोल है रेरस्ट ओफ रेरस्ट ओस नूँ फंसी हुं दी है हुन गुरु गरंद साब सट्डे जून दे जागदे गुरु गरंद साब भेगी है ये गुरु गरंद साब दा कतल हुया है जाँ और उस नूँ उन्ना दे आंग खराब कीते गए है जहां कुछ कीता है गया तब फेर एं अमोल क्राइम है रेरस्ट ओफ रेरस्ट ओफ रेरस्ट ते जज सागवान साब ने एस दी तफ्तीश ही खत्म कर दती है मेरा कहन दा मत्रव है जे गुरु गरंद साब नो इंसाफ इंडिया दे विच ने मिल साथा फिर असी इंसाफ दी की करिए ये सारियां करना बहुत गंबीर है गी है ये रेरस्ट ओफ रेरस्ट क्राइम होया है पर ये जजज सांगवान ने तफ्तीश ही खत्म करती है फिर सांगवान साब ने कहता कि समेच सेनी जिड़ा मुल्दम है जिसने बहुत ज़्यादा कतल कीती है बहुत भईमनी कीती है क्रॉप्शन कीती है उसनों ते बाकी बादलनों सखबीरनों ते सौदे सादनों रेस्ट ने कीता जाओगा ते सेनी साब बार दे मुल्कान दा दोरा कर सदे है जे ओ अदालत तो अजाज़त लेलेंड ते जे दो हाई कॉर्ट ने अजाज़त देती कि तुसी बार जासा देओं एदा मतलब है कि हाई कॉर्ट दा जजज एक आई पीएस ऑफिसर डी जी पी नो फरार करा रहे है कि तेरे कोड़े पैसा बहुत ज़ादा है ते जे तू बार चले जमें ता तू फरार होके अपने बाकी दी जिन्दगी पतीत कर सदे है क्यों करके इच्छे इंडिया दे वेच कुनून दे मताबक कोई गंजैश नहीं है कि तेनो खांसे दी सजार नहीं होगी ते उमर कैद नहीं होगी तो एस सारी चिजां देखते होए असी समझ दे हैं कि सड़ी जेडी जुडिशरी है एक क्रप्ठ हो चुकी है